हिमांचल प्रदेश के सभी इलागों में जल्द ही साइंटिफिक फॉरेस्टर सुरू हो जाएगी इस बात के संकेत दिये के हैं सुप्रीम कोड़ द्वारा गठित कमेटी के चेर्मेन बिपी सिंग ने सुप्रीम कोड़ द्वारा गठित मॉनेटरिंग कमेटी ने मंडि जिला का दौरा किया बता दें की ये कमेटी सुप्रीम कोड के हिमांचल सरका़ द्वारा क्रीन फैलिंग को शुरू करने को लिए दाएर की गए याचीका की बात गठिक की गई है कमेटी के चेर्मेन रिटार्ड PCCF IFS BP मोहन को बनाया गया है BP मोहन ने मंडिक जिला में के पनारसा रिंस का दौरा किया और यहां पर साइंटिफिक फोरेस्टरी के संभाबनाओं के बारे में विस्ति जानकारी लेकर रिपोर्ट बनाए यह रिपोर्ट सुप्रीम कोट को पेश की जाएगी इससे पहले उन्होंने सरकल ओफिस मंडी ने बन विवाग के अधिकारों के साथ बैठक की बीपी मोहन ने बताया कि परदेश के कांगडा जिला के नूरपूर विलासपूर के भराड़ा और सिर्मोर जिला की पॉंटा रिंस में प्रियोग के तौर पर ग्रीन फैलिंग शिरू की गई है और इसके काफी सकरात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं यहाँ पर ग्रीन फैलिंग का सारा काम इसी कमेटी की देख रेक में हो रहा है यह वो इलाके हैं जिस मुंदर तल से 1500 मीटर की कम उन्चाई वाले क्षेत्रों में आते हैं और जंगलों की देखरेक फी सही धंग से हो सकेगी। बीपी मोहन ने कहा कि 25 वर्षों से परदेश की जंगलों सबसे डेरी सिल्वी कल्चिर्स ऑपरेशन बन थे। इनमें थीनिंग, क्लीनिंग, बॉंडरी पिलर आदी के काम नहीं हो पा रहे थे। यदि ये सब दोबारशी शुरू हो जाते हैं तो जंगलों को एक निया सबरूप मिल सकेगा। इस मौके पर उनके साथ है बन अरन्यपाल मंडी, उपासना पट्याल और सभी पांच बन मंडलों से डीएफो और अन्य अधिकारी भी मौशूद रहे। आपको बताते हैं कि क्या है ग्रीन फैलिंग, ग्रीन फैलिंग की तहर जंगलों में बेकार पड़े हरे पेड़ों को काटा जा सकता है, लेकिन नबिस की दश्क में इस पर परदेश ने प्रतिवंद लगा दिया था, इस कारण परदेश के जंगलों की साइंटिफिक तरीक से विकास नहीं हो पा रहा था, क्योंकि जो बेकार के पहदे या फिर उमर दरास पेड़े हैं, उन्हें हटाए बिना नई पहदों की ग्रोथ नहीं हो पा रही थी, यही ग्रीन फैलिंग को सुप्रीम कोट से पूरी तरह से अनुमत्ती मिल जाती है, तो जंगलों में बेका सरकार के पहदे हटाए जाएंगे, उनसे सरकार को राजस प्रवापत होगा, सुप्रीम कोट ने इस संदर्म में कमेटी गठित करके पूरी संभाबनाओं को तराशने का कारे शुरू कर दिया है, इस काम से स्टेट को बहुत बाद में फैदा होगा, क्योंकि अगर ये एक् से काम शुरू हो जाएगा, जंगलों को बंद रखने से कोई लाब नहीं है, बलके वो काउंटर पोड़क्तिव है, जंगलों में साइंटिफिक तरीके से वर्किंग प्लैने बनवाके, अपने बाउंडरी पिलर लगवाके हमें काम करवाना पड़े, इस के लिए सरकार और फॉरस डिपार्टमेंट स्प्रीम कोट के काम में पूरी कोपरेशन दे रहा है, तो आज जो हम मंडी आये हुए हैं, उसमें ये देखा जा रहा है कि जो सबसेडिरी सिल्वी कल्चर आपरेशन थे, जो आज तक वो भी बंद थे, जिसका मतलब ये है, थिनिंग्स, क्लीनिं फायर लैंड्स, बांडरी पिलर्स, क्लाइमर कटिंग, इस तरह के काम में जंगलों में बंद हो गए थे, और इसके बंद होने से सारी सर्विस में एक बड़ा इस तरह का विचार आ गया था, कि जंगल में आप कुछ काम हो ही नहीं सकता, तो इस सारी ये जो इंस्पेक्श जा रहा है कि इसको काम को आगे कैसे चलाए जाए, क्योंकि पच्ची साल जहां पे काम नहीं हुआ, उसको दोबारा चलाना थोड़ा मुशकल है, पर मुझे ये बड़ी खुशी है कि मंडी सर्कल के जो आफिसर्स हैं बड़े मोटिवेटेड हैं और उन्होंने शौर किया ह कि सारा काम हो जाएगा